Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। ब्लाउज़ की back neck design बनाएंगे तो उसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले न्यूज़पेपर। कोई पुराना न्यूज़पेपर ले लेंगे। इस तरह से मैंने दो पेपर लिए हैं, ये देखिए इस तरह। तो चार फोल्ड हमारे पास इस तरह से पेपर की रहेगी और बंद वाला हिस्सा जो है मेरी तरफ है। तो इस तरह से टोटल लेंथ मेज़रमेंट मैंने स्क्रीन पे दिया हुआ है, इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तैयार मैं जो ब्लाउज़ है वो पंद्रह इंच तैयार रखूँगी, तो मैं सत्रह इंच इसकी लेंथ ले रही हूँ। तीरा लेंगे साढ़े सात इंच, बोट नेक तैयार कर रहे हैं इसलिए साढ़े सात इंच हम तीरा रखेंगे। मोड़े ले रहे हैं छः इंच मैं मोड़े रखूँगी। आर्म होल जो रहेगा वो छः इंच रहेगा। और इस तरह से चेस्ट हमारी रहेगी थर्टी सेवन हम तैयार करेंगे। तो मैं इसमें एक्स्ट्रा ले रही हूँ दो से ढाई इंच जो है इसमें एक्स्ट्रा रहेगा। साढ़े नौ इंच इस तरह से तैयार रहेगा और ये ढाई इंच के आसपास दो से ढाई इंच जो है एक्स्ट्रा रहेगा। कमर जो है तीस तैयार करूँगी साढ़े सात के आसपास और इसमें डेढ़ इंच इस तरह एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है और डेढ़ इंच जो है वो ले रही हूँ मैं प्लेट डालने के लिए। सिंगल प्लेट डालेंगे इसमें, पीछे दो प्लेट रहेंगी वो तो दो दो इंच इस तरह से डेढ़ इंच तीन इंच टोटल हमारा हो गया है। तो तीन इंच मैं इसमें एक्स्ट्रा ले रही हूँ। आगे पीछे के मैं पार्ट साथ ही कट कर रही हूँ इसलिए ये इस तरह से कट कर रही हूँ। आप सिर्फ पीछे का पार्ट कट कर रहे हैं तो आप इसमें सिर्फ डेढ़ से दो इंच ही ले सकते हैं। इस तरह से इसको कट कर लेंगे। नॉर्मल ब्लाउज़ हमने जैसे बोट नेक कट करते हैं वो हमने इस तरह से पहले कट कर लिया है। अब हमने इस तरह से ऊपर जो है आधा इंच और डेढ़ इंच करीब हमारा नीचे फोल्ड में चला जाएगा, आधा इंच ये ऊपर इस तरह से मार्क कर लिया है और डेढ़ इंच के आसपास जो है हमारा नीचे फोल्ड में चला जाएगा। अब हमने नीचे से चार इंच पे निशान लगाना है। ये चार इंच हम रखेंगे नॉर्मल प्लेन फैब्रिक यहाँ पे और ऊपर की तरफ हम इस तरह से ये एक शेप हम इसमें कुछ इस तरह से बना लेंगे। ऊपर वाले हिस्से में हम नेट फैब्रिक इस्तेमाल करेंगे और नीचे में प्लेन फैब्रिक। इस तरह से इसको कट करेंगे। ये वाला हिस्सा रहेगा वो हमारा प्लेन फैब्रिक का रहेगा और जो ये ऊपर वाला पार्ट है ये हम नेट का कट करेंगे। तो चलिए अब इसको कपड़े पे कट कर लेते हैं। ये मैंने नॉर्मल कपड़ा लिया है कॉटन का, इसके ऊपर ये नीचे वाला प्लेस करेंगे और इस पे इस तरह से मार्क कर लेंगे चौक से और फिर इसको बाद में हम कट करेंगे।
अब पेपर को हटा देंगे और इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए, कट कर लिया है मैंने, नीचे वाला पार्ट हमारा कट हो गया है। अब हमने कट करना है नेट फैब्रिक। तो ये नेट फैब्रिक में जब आप कट करेंगे तो नीचे वाले हिस्से में याद रहे कि आधा इंच यहाँ से हमने एक्स्ट्रा लेना है। तो इस तरह से हमने आधा इंच एक्स्ट्रा कट करना है। ये देखिए, साइड से मैंने एक्स्ट्रा नहीं लिया है, सिर्फ नीचे से जहाँ पे जॉइंट होगा वहाँ पे हमने आधा इंच जो है एक्स्ट्रा लिया है। ये ज़रूर याद रहे कट करने के टाइम में, नहीं तो ब्लाउज़ आपका परफेक्ट नहीं बनेगा क्योंकि उसमें फिटिंग और जो लेंथ है वो कम हो जाएगी। अब हमने सबसे पहले उरेबी पट्टी ली है। ये उरेबी पट्टी लेके हम ऊपर वाले हिस्से पे इस तरह से लगा देंगे। उरेबी पट्टी को डबल कर लिया है और एक पैर की इस तरह से सिलाई लगा के इसको हम पलट देंगे। अब हमने इसको अंदर की तरफ पलट के एक सिलाई लगा देनी है। अंदर की तरफ ये हमारा फोल्ड हो गया है। अब हमने नेट फैब्रिक इसके साथ अटैच करना है, तो चलिए वो दिखाती हूँ कैसे कट हमने इसके साथ अटैच करना है। नेट फैब्रिक लेंगे इस तरह से और इसके ऊपर हमने ये नॉर्मल फैब्रिक है उसको ऊपर रखना है, नेट फैब्रिक हमारा नीचे रहेगा। तो इस तरह से मैंने रख लिया है। ये हमारी रॉन्ग साइड है और ऊपर से ये भी हमारा उल्टी साइड है, दोनों ही हमारी उल्टी साइड है। और नेट फैब्रिक को मैंने ऊपर रख लिया है। जितना हमने आधा इंच एक्स्ट्रा रखा था उतना ही इसके ऊपर चढ़ा के और फिर हमने सिलाई लगानी है। इस तरह बिल्कुल किनारे पे जो हमारा नीचे वाला फैब्रिक है वो नेट में आसानी से दिखाई दे रहा है, तो बिल्कुल किनारे से हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। ये देखिए, ये लग चुका है। अब हमने इसके ऊपर लेस लगानी है, तो आप कोई भी मैचिंग की या गोल्डन इस तरह की लेस लगा सकते हैं। इस तरह किनारे किनारे पे हम लेस को अटैच कर देंगे सिलाई से। अब हमने एक बार इसको फोल्ड करके चेक कर लेना है अच्छे से।
उल्टी साइड फोल्ड करते हैं ताकि निशान लगाएंगे वो भी हमारे आसानी से लग जाएंगे। और जितना भी एक्स्ट्रा अगर नेट कहीं से नज़र आ रहा है तो उसको एक बारी हम फिनिशिंग कर देंगे, उसकी कट कर देंगे। नीचे पहले प्लेट का निशान लगा रही हूँ, चार इंच इस तरह से बंद साइड से और ऊपर से बारह इंच। नॉर्मली हम दस इंच पे लगाते हैं, लेकिन इसमें इतना ही फैब्रिक है, नेट फैब्रिक तक मैं नहीं लगाऊंगी ऊपर तक, तो हम इस तरह से ये छोटी प्लेट डाल देंगे। अब हमने एक्स्ट्रा इसमें थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जहाँ हो रहा है वहाँ से इसको थोड़ा फिनिशिंग दे देंगे। इसमें हल्का सा एक्स्ट्रा फैब्रिक था तो इसको हमने कट कर दिया है। अब हमने एक नेक को कट करना है, तो नेक कट करने के लिए इस तरह इसको डबल फोल्ड लेंगे और चार इंच जो है चौड़ाई रखी है मैंने इसकी और साढ़े तीन इंच जो है गहरा रखूँगी। तो इस तरह से बोट नेक बनाएंगे तो बोट नेक में ये और यहाँ पे एक इस तरह से लीफ टाइप का मैं बना रही हूँ पत्ती सी, तो इसकी टोटल जो लेंथ है वो छः इंच है। और इस तरह से इसको पहले कट कर लेंगे। पहले बोट नेक नॉर्मली कट करें, करेंगे और इस तरह से इसको भी हम कट कर लेंगे। इसकी शेप जो रहेगी वो ये रहेगी। इसके साथ मैं उरेबी पट्टी इस्तेमाल करूँगी, तो नॉर्मली डेढ़ इंच उरेबी पट्टी ली है और डबल फोल्ड करके इसके ऊपर इस तरह से किनारे से लगा दिया है। अब जहाँ नोक है वहाँ पे आएंगे तो पट्टी को थोड़ा सा फोल्ड कर देंगे ताकि गोलाई में आसानी से ये मुड़ जाए और इसके साथ जो है अच्छे से फिनिशिंग से लग जाए। अब हमने पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करना है, तो इस तरह एक्स्ट्रा पट्टी को कट करेंगे और पलट के जो है पहले एक बारी ये सेंटर में कट लगा देते हैं ताकि यहाँ पे कोना है जो अच्छे से ये पलट जाए। अब हमने पट्टी को नीचे से ऊपर की तरफ लाना है और अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। ये हमारी उल्टी साइड है ब्लाउज़ की, तो इस तरह से इसके ऊपर इसको पलट देना है। ये देखिए पट्टी हमारी लग गई है। अब हमने इसके ऊपर लेस लगानी है और ऊपर उरेबी पट्टी लगानी है। उससे पहले हम लेस लगाएंगे ये वाले हिस्से पे। हल्का सा कोना है तो यहाँ पे लेस को अच्छे से फोल्ड करना है थोड़ा सा और फिर यहाँ से इस तरह से लगा देना है।
अब हमने ऊपर की तरफ पट्टी लगानी है तो उसमें भी हम उरेबी पट्टी का इस्तेमाल करेंगे। ये इसकी शेप जो बहुत ही प्यारी सी आई है। तो अब हमने उरेबी पट्टी लेनी है, डेढ़ इंची उरेबी पट्टी ली है और इस तरह से इसको डबल फोल्ड करके इसके साथ लगाया है। अब हमने ये शेप जो बनाई है उसको अलग नहीं रखना है, इसके साथ ही बिल्कुल अटैच कर देना है, बिल्कुल साथ साथ इसको इस तरह से रखना है। इस तरह रखेंगे और उरेबी पट्टी को आगे तक लगा के ले आएंगे। दोनों तरफ एक ही पट्टी लगानी है हमने। अब पट्टी को पलट देंगे। ये देखिए पट्टी लग चुकी है हमारी। अब हमने इसके ऊपर से लेस और लगानी है। ये देखिए अब एक लेयर जो है सिंपल ऊपर गले पे भी हमने लगा लेनी है लेस की। इस तरह हमारा गला जो है बैक नेक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है ब्लाउज़ का, जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरह से ये डिज़ाइन बनके तैयार है। फ्रेंड्स, आपको डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और पीछे की जो प्लेट के निशान लगाए थे वो भी मैं इस तरह से पूरे कर देती हूँ। और फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ऐसे हैं मेरे व्यूवर्स जो वीडियो देखते हैं बट उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसमें आपका कुछ भी नुकसान नहीं है और कुछ भी इससे आपका जाता भी नहीं है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं और किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।